हेलो एवरीवन, तो जब हम English सीखते हैं तो हम जिस सेंटेंसेस की हेल्प से सीखते हैं, जैसे राम खा रहा है, वह खेल रहा है, तुम क्यों पढ़ाते हो, इस तरह की जो चीज़ें होती हैं, कई बार ऐसा होता है जब हम नॉर्मल हिंदी बोल रहे होते हैं, नॉर्मल लाइफ में अपनी बातें कर रहे होते हैं, तो सेंटेंसेस इस तरह से ख़त्म नहीं होते हैं, कुछ अलग तरीके से ही ख़त्म हो जाते हैं और वहाँ हमें कन्फ्यूजन होती है कि ये कैसे बनेगा और वहाँ से ही हमारा जो कॉन्फिडेंस है वो ख़राब होने लगता है। तो अब इसी चीज़ को ठीक करने के लिए, इसी चीज़ को इम्प्रूव करने के लिए एक बहुत अच्छा तरीका है कि आप movies के, webseries के subtitles की हेल्प से अपनी प्रैक्टिस करें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। और आपको क्या करना है, हिंदी सुननी है और उसको दिमाग में अपने ट्रांसलेट करने की कोशिश करनी है और फिर आपको मैच करना है, ठीक है। तो पहला है यहाँ पे लड़के ने लड़की को बोला हाय, क्या तुम अक्सर पढ़ने के लिए पुस्तकालय आती हो? पुस्तकालय मतलब लाइब्रेरी, ठीक है, तो लाइब्रेरी को हिंदी में बोलते हैं पुस्तकालय। क्या तुम अक्सर पढ़ने के लिए पुस्तकालय आती हो? Do you often come to the library to study. अब अक्सर को हम बोलते हैं ऑफन, ऑफ्टन नहीं, ट की आवाज़ नहीं आएगी, ऑफन, ठीक है। सो क्या तुम अक्सर पढ़ने के लिए पुस्तकालय आती हो? Do you often come to the library to study. क्या तुम अक्सर खेलने जाते हो? Do you often go to play cricket. हाँ मैं अक्सर जाता हूँ, यस I often go, ठीक है। सो क्या तुम अक्सर पढ़ने के लिए पुस्तकालय आती हो? Do you often come to the library to study. नहीं, मैं बस तुम्हारा पीछा कर रही थी। अब इसने एक टोन कसा है, सरकास्टिक टोन में बोला है, ठीक है, मजाक किया है। नहीं, मैं बस तुम्हारा पीछा कर रही थी। No I was just following you. पीछा करना, पीछे पीछे आना मतलब फॉलो। नहीं, मैं बस तुम्हारा पीछा कर रही थी। No I was just following you. वो भी मजाक करने लगा, मैं सामने से ज़्यादा हैंडसम दिखता हूँ, मैं सामने से ज़्यादा हैंडसम दिखता हूँ। I look more handsome from the front, ठीक है, सामने का मतलब फ्रंट, पीछे का मतलब बैक, ठीक है। I look more handsome, मैं ज़्यादा हैंडसम दिखता हूँ फ्रॉम the front, सामने से। अब इसने, लड़की ने क्या किया, लड़की ने अपने जो बुक्स हैं वो इसके चश्मे के ऊपर रख दी हैं, वाटर कूलर के जो है इस पर इसने, लड़के ने चश्मा रखा और लड़की ने गलती से अपनी जो बुक्स हैं वो चश्मे के ऊपर रख दी हैं। अब लड़की ने देखा, बोला ओ नहीं, ओ शिट, ये टूट गया है क्या, हैज़ इट ब्रोकन, ठीक है, ये टूट गया है क्या। अब इस तरह की जो चीज़ें होती हैं, ऐसे सेंटेंसेस में ही हम कई बार होता है कि अटक जाते हैं, ठीक है। तो इस तरह के सेंटेंसेस कैसे बोले जाते हैं यही आपको सीखना है इस एक्सरसाइज से। तो ये टूट गया है क्या, has it broken, has it broken. हाँ लगता तो है। अब ये भी चीज़ है, काफ़ी हम कई बार बोलते हैं नमक ज़्यादा है क्या, लग, लग तो रहा है, ये ख़राब हो गया है क्या, लग तो रहा है, तो ठीक है, लग तो रहा है मतलब कोई चीज़ देख के अगर लग रही है। अब जैसे नमक तेज़ हो गया, it feels, वहाँ पे वो फील होगा या फिर टेस्ट होगा, ठीक है, कोई चीज़ महसूस हो रही है वो फील होगा। लेकिन कोई चीज़ दिख रही है कि यार वो मतलब कोई मुझे दिख के ख़राब लग रहा है कि यार ये देख, देखने से ख़राब लग रहा है, सो सीम्स, हाँ लगता तो है, yes seems to be, yes seems to be, लग तो रहा है कि टूट गया, सीम्स टू बी, हाँ।
क्षमा करें, मुझे सच में दुख है, मैं इसे ठीक करा दूंगी। ठीक है, अब यहाँ पे सीखने वाली चीज़ है, मैं इसे ठीक करा दूंगा, मैं इसे ठीक करा दूंगी, मैं इसे पेंट करा दूंगा, ये चीज़ें जो हैं वो हम कैसे बोलते हैं। ठीक है, क्षमा करें, मुझे सच में दुख है, मैं इसे ठीक करा दूंगी। Sorry, I am really sorry, I will get it repaired. अब ये पैसिव सेंटेंस है, I will get it repaired, मैं इसको सही करा दूंगी। अब कौन करेगा सही, यहाँ पे वो स्पेसिफिक नहीं है। ठीक है, मैं इसको ठीक करा दूंगी, उसके द्वारा भी होता तब भी वो पैसिव ही होता। ठीक है, कि काम किया जाएगा, तो जहाँ पे काम को प्राथमिकता दी जाए, इंसान को ना दी जाए, तो वो पैसिव सेंटेंसेस हो जाते हैं। सो यहाँ पे काम को प्राथमिकता दी गई, मैं इसे ठीक करा दूंगी, I will get it repaired, I will get it repaired. नहीं कोई बात नहीं, नो इट्स ओके। ठीक है, इट्स ओके मतलब सब ठीक है, मतलब ठीक है। ठीक है, और कोई बात नहीं, इट्स ओके। जैसे किसी ने मान लीजिए आपका कुछ, आ, किस, आपके ऊपर पानी गिरा दिया हल्का सा, तो उसने बोला सॉरी, या फिर आपके पैर के ऊपर किसी ने पैर रख दिया गलती से, उसने बोला सॉरी, तो वहाँ पे यही निकलता है हमारा इट्स ओके, इट्स ओके, नहीं कोई बात नहीं, इट्स ओके। ज़्यादा समय नहीं लगेगा, पास में एक दुकान है, मैं इसे ठीक करवा दूंगी। <clears throat> ज़्यादा समय नहीं लगेगा, पास में एक दुकान है, मैं इसे ठीक करवा दूंगी। It will not take much time, कि ज़्यादा समय नहीं लगेगा, it will not take much time, there is a shop close by. अब क्लोज बाय का मतलब पास में ही, ठीक है, there is a shop close by, near by भी बोल सकते हैं कि आसपास, ठीक है। So there is a there is a shop close by, कि पा-, पास में एक दुकान है, I will get it repaired, मैं इसको सही करा दूंगी। It will not take much time, ज़्यादा समय नहीं लगेगा। There is a shop near by, पास में ही एक दुकान है, मैं इसे ठीक करवा दूंगी। I will get it repaired, ठीक है। मैंने बस किताबें रख दी और चश्मा नहीं देखा, मुझे सच में दुख है। मैंने बस किताबें रख दी और चश्मा नहीं देखा। I just kept the books, I just kept the books and did not see the spectacles. Spectacles को क्या होते हैं? नज़र के चश्मे, ठीक है, गॉगल्स, स्पेक्टिकल्स, सनग्लासेस सब अलग-अलग होते हैं। सो जो नज़र का चश्मा होता है उसको हम बोलते हैं स्पेक्टिकल्स, ठीक है। I just kept the books and did not see the spectacles, I am really sorry. मैंने बस किताबें रख दी और चश्मा नहीं देखा, मुझे सच में दुख है। I just kept the books and did not see the spectacles, I am really sorry. कोई बात नहीं, इट्स ओके। अब जो दूर बैठी लड़की है उसने बोला कि यार शांत, मतलब चुप हो जाओ, शांत हो जाओ, क्वाइट, क्वाइट, ठीक है, क्विट, क्वाइट, फ़र्क है दोनों की प्रोनाउंसिएशन में। सो क्वाइट, ठीक है, कि शांत हो जाओ। तो लड़का कह रहा है अब तो हम बाहर खड़े हैं लाइब्रेरी के, मतलब लाइब्रेरी में तो नहीं है, अब तो हम बाहर खड़े हैं। Now we are standing outside, now we are standing outside, अब तो हम बाहर, अब तो हम बाहर खड़े हैं। Now we are standing outside, now we are standing outside. मेरी रेलवे की परीक्षा है, I have my railways exam, ठीक है, मेरी बारहवीं की परीक्षा है, I have my twelfth exam. तो आप इस तरह से बोल सकते हैं, ठीक है। तो इसने बोला मेरी रेलवे की परीक्षा है, I have my railways exams, I have my railways exam, ठीक है, I have my railways exam.
तो फिर तुमने ऐसा क्यों किया? मतलब लड़की इससे पूछ रही है। एक्चुअली लड़का जो है वो एक एप्लीकेशन डाल रहा था अपनी फ़ीस वापस लेने के लिए कि मुझे कोचिंग नहीं लेनी है, ठीक है। तो उसकी वो फ़ीस के लिए एप्लीकेशन डाल रहा था, लेकिन बाद में इसने कैंसिल करा दी कि मैं नहीं लेना चाहता फ़ीस। तो लड़की उसके बारे में पूछ रही है, तो फिर तुमने ऐसा क्यों किया, तो फिर तुमने ऐसा क्यों किया, then why did you do it, ठीक है। ये भी बहुत यूज़ होने वाला सेंटेंस है कि तुमने ऐसा क्यों किया, then why did you do it, तो फिर तुमने ऐसा क्यों किया, then why did you do it. मैं क्या कर सकता था, वे फीस वापस करने को तैयार ही नहीं थे। अब यहाँ पे झूठ बोल रहा है, मैं क्या कर सकता था, वे फीस वापस करने को तैयार ही नहीं थे। What could I do, what could I do, मैं क्या कर सकता था, what could I do, way fees वापस करने के लिए तैयार ही नहीं थे। They were not ready to refund the fees, ठीक है। अब वापस करना किसी पैसे को, तो फीस को जो वापस करते हैं वो रिफंड होती है, ठीक है, कि वो रिफंड नहीं कर रहे थे फीस को। अब आपने किसी, मान लीजिए कहीं से शॉपिंग की और आपने पैसे दिए, सामान ख़राब निकल गया, तो आप भी क्या करते हैं, अपना पैसा रिफंड लेते हैं ना कि भाई मेरा पैसा वापस करो। तो पैसा वापस करना मतलब कहीं पे आपने कहीं किसी चीज़ के लिए पे किया हुआ है, किसी सर्विस के लिए, किसी प्रोडक्ट के लिए पे किया हुआ है, वहाँ से पैसा वापस लेना, वो होता है रिफंड। मैं क्या कर सकता था, वे फीस वापस करने को तैयार ही नहीं थे। What could I do, they were not ready to refund the fees. What could I do, they were not ready to refund the fees. तुम मुझे बताओ कि क्या आईएएस बनने से ज़्यादा ज़िंदगी में कुछ ज़रूरी है? तुम मुझे बताओ कि क्या आईएएस बनने से ज़्यादा ज़िंदगी में कुछ ज़रूरी है? You tell me, is there anything important in life to become an IAS? Is there anything important in life to become an IAS? You tell me, is there anything important in life to become an IAS? अब ये चश्मे वाला बोल रहा है कि इसकी चूड़ी टूट गई है, आपको एक नया बनवाना पड़ेगा। अब चूड़ी क्या होती है, ठीक है, जैसे, अ, कई, कई, कई बार आपने देखा होगा ना कि रिम लगी हुई होती है, ठीक है, साइड में एक पतली सी रिम लगी हुई होती है, चाहे वो चश्मा हो या फिर कई सारी चीज़ों में, घड़ी में भी, तो हल्की सी रिम लगी हुई होती है, उसको हम चूड़ी बोलते हैं, ठीक है, कि इसकी चूड़ी टूट गई है, आपको एक नया बनवाना पड़ेगा। इट्स थ्रेडिंग हैज़ ब्रोकन, अब उसको हम थ्रेड बोलते हैं, थ्रेड मतलब धागा, तो पतला सा वो होता है। So its threading has broken, you will have to get a new one made, ठीक है, you will have to get a new one made, तो आपको एक नया बनवाना पड़ेगा, इसकी चूड़ी टूट गई है, आपको एक नया बनवाना पड़ेगा। Its threading has broken, you will have to get a new one made, ठीक है। अब ये चूड़ी वो नहीं है जो प्रॉपर मतलब हाथों में पहनी जाती है, वो वाली चूड़ी की बात नहीं हो रही है, ठीक है। ठीक है, एक नया बना दो, लड़की ने बोला यहाँ पे कि ठीक है एक नया बना दो। Okay make a new one, okay make a new one, okay make a new one. छोड़ो मैं इसे बाद में बनवा लूँगा, कोई दिक्कत नहीं है। छोड़ो मैं इसे बाद में बनवा लूँगा, कोई दिक्कत नहीं है। Leave it, I will get it made later.
या फिर मेड की जगह आप रिपेयर्ड भी लगा सकते थे, कोई इशू नहीं है, ठीक है। छोड़ो, मैं इसे बाद में बनवा लूँगा, I will get it made, ठीक है, मैं इसे सही करवा लूँगा, I will get it repaired, ठीक है, मैं इसको पेंट करवा लूँगा, I will get it painted. तो इस तरह से हम बात करते हैं कि मैं इसको ये करवा लूँगा, तो I will get it made later, मैं इसको बाद में बनवा लूँगा, कोई दिक्कत नहीं है, there is no problem, there is no problem, कोई दिक्कत नहीं है। मैंने इसे तोड़ा, ठीक है, तुम सस्ता सा ले लो, लेकिन ले लो, मतलब चाहे, चाहे तुम सस्ता सा कोई भी चश्मा देख लो, ले लो, लेकिन अभी ले लो, ठीक है। I broke it, it's okay if you take a cheap one, but you will have to take it, ठीक है, मतलब तुम्हें लेना होगा, चाहे सस्ता सा ही ले लो, ठीक है, ये सेंस है यहाँ पे। मैंने इसे तोड़ा, ठीक है, तुम चाहे सस्ता सा ही ले लो, लेकिन तुम्हें लेना होगा। I broke it, it's okay if you take a cheap one, but you will have to take it, ठीक है। I broke it, it's okay if you take a cheap one, but you will have to take it. छोड़ो धैर्य, अब लड़की का नाम है यहाँ पे धैर्य, तो लड़का बोल रहा है कि यार छोड़ो Dhairya, leave it Dhairya, leave it Dhairya. अब लड़की ने बोला कि नया दिखाओ, show the new one, show the new one, नया दिखाओ, शो द न्यू वन। अब दुकान वाला बोल रहा है कि मैंने पहले ही निकाल लिया है, ठीक है, मतलब मैं पहले से ही निकाल चुका हूँ, नया चश्मा मैं पहले से ही निकाल चुका हूँ। I have already taken it out. अब देखो टेक का मतलब होता है लेना, अब आउट का मतलब होता है टेक इट आउट, ठीक है। अगर मैं ये टर्म बोलूँ टेक इट आउट, तो कोई चीज़ कहीं अंदर रखी हुई है, उसको मतलब बाहर लेकर निकालना है, ठीक है, तो वो होता है, उस चीज़ में हम बोलते हैं टेक इट आउट। अगर मुझे खींच के निकालना है तो पुल इट आउट, कि बाहर निकालना है खींच के किसी चीज़ को तो पुल इट आउट। अब जो चश्मा है वो रैक के अंदर, शोपे, शोकेस के अंदर, अंदर रखा हुआ था, अब वहाँ से उसने बाहर निकाला है। अगर बाहर चश्मा निकला हुआ है और मैं उसको बोलूँ कि ये लो, तो वो सिर्फ नॉर्मल टेक होगा, ठीक है, कि आई हैव टेकन, मैंने ले लिया, लेकिन I have, I have already taken it out. Taken it out का मतलब अंदर जो रखा हुआ था मैंने उसको बाहर निकाल लिया है। सो मैंने पहले ही निकाल लिया है, मैं पहले ही निकाल चुका हूँ। I have already taken it out, I have already taken it out. Sir मना कर सकते हैं लेकिन गर्लफ्रेंड से बहस में जीत नहीं सकते, ठीक है। अब दुकानदार को लग रहा है कि ये उसकी गर्लफ्रेंड है। सर मना कर सकते हैं लेकिन गर्लफ्रेंड से बहस में जीत नहीं सकते। सर माइट रिफ्यूज़। अब माइट का मतलब है, अब जब देखो कैन, मे, माइट, ठीक है, तो कैन जो होता है वो एक ज़्यादा प-, वो वाली चीज़ होती है कि ज़्यादा ताकत वाली बात, ठीक, कि, आ, अगर मैं क्लास में बोलूँ can I go to washroom, तो मतलब एक टीचर से इतना मुझे गिड़गिड़ाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अगर मुझे थोड़ा सा, अगर टीचर ज़्यादा स्ट्रिक्ट हैं और मुझे वहाँ पे बोलना है तो वहाँ मे आएगा, मे आई गो, कि भाई टीचर थोड़ा सा स्ट्रिक्ट है, उस टीचर से मेरी इतनी नहीं बनती है, सो मे आ जाएगा। अब सिंपल है कि भाई किसी ने मतलब कहीं पे मुझे और ज़्यादा करना है कि भाई और ज़्यादा मतलब कि चांसेस और कम हैं, तो वहाँ पे माइट आ जाता है। जहाँ पे चांसेस ज़्यादा हैं वहाँ कैन, जहाँ उससे थोड़ा कम है वहाँ मे, कि भाई मुझे लग रहा है कि 10 बज रहे हैं सुबह के, तो वो ग्यारह बजे उठता है तो वहाँ पे मस्ट आ जाएगा, ही मस्ट बी स्लीपिंग, ठीक है। अब वो इतने टाइम कभी कभी उठता है, कभी कभी नहीं, तो वहाँ पे कैन आ जाएगा। तो वो बहुत ही कम कंडीशन, मतलब कि काफ़ी कम कंडीशन होती है, मतलब थर्टी परसेंट होती है जब वो दस बजे उठता है, तो वहाँ पे मैं आ जाएगा। अब वो उठता ही नहीं है, वो तो सुबह प-, सुबह पाँच बजे उठने वाला इंसान है, लेकिन वो फ़ोन नहीं उठा रहा, सो ही माइट, कि हो सकता है भाई वो सो रहा हो आज, तो इस तरह से सर मना कर सकते हैं लेकिन गर्लफ्रेंड से बहस में जीत नहीं सकते। सर माइट रिफ्यूज़, ठीक है, sir might refuse but can not win in an argument with his girlfriend, ठीक है। आर्ग्यूमेंट मतलब बहस, ठीक है। डिस्कस का मतलब जो एक बहस होता है वो अलग होती है, मतलब एक हम आराम से बैठ के किसी चीज़ पर बातचीत कर रहे हैं आराम से बैठ के, तो वो होता है डिस्कस करना, ठीक है। आर्ग्यूमेंट होती है कि भाई बहसबाजी हो गई वहाँ पे, मतलब कि जैसे गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड में होती है वहाँ डिस्कस नहीं होता, वहाँ आर्ग्यूमेंट होती है। डिस्कशन होता है जैसे हम, मैं हूँ मेरे कलीग्स हैं, या फिर मैं हूँ मेरे बॉस हैं, हम दोनों के बीच में बात हो रही है, वो होता है डिस्कशन। सर मना कर सकते हैं लेकिन गर्लफ्रेंड से बहस में जीत नहीं सकते। Sir might refuse but can not win an argument with his girlfriend. ये मेरी गर्लफ्रेंड नहीं है, ये मेरी गर्लफ्रेंड नहीं है, she is not my girlfriend, she is not my girlfriend. आपकी बहन है क्या, या फिर क्या आपकी बहन है ये? Is she your sister, is she your sister, आपकी बहन है क्या? Is she your sister. तो इसने पूछा आपकी बहन है क्या, इज़ शी योर सिस्टर. क्या कह रहे हो तुम, तमीज़ नहीं है क्या, क्या कह रहे हो तुम, what are you saying, what are you saying, तमीज़ नहीं है क्या, don't you have manners, don't you have manners, तमीज़ नहीं है क्या, मतलब तमीज़ नहीं है क्या, अकल नहीं है क्या कि बड़ों से कैसे बात की जाती है, don't you have manners, how to talk to elders, इस तरह से हम बात करते हैं। तो क्या कह रहे हो तुम, तमीज़ नहीं है क्या, what are you saying, don't you have manners, what are you saying, don't you have manners, बस कुछ भी कहे जा रहे हो। अब ये भी हम आर्ग्यूमेंट जब किसी से हो जाती है, बहसबाजी, लड़ाई कहीं कहीं हो रही होती है, तब भी हम बहुत बोलते हैं लाइन, यार कुछ भी कहे जा रहे हो, थोड़ी तमीज़ रखो, कुछ भी कहे जा रहे हो, थोड़ी तमीज़ रखो। You are just saying anything, you are just saying anything, थोड़ी तमीज़ रखो, हैव सम मैनर्स, बस कुछ भी कहे जा रहे हो, थोड़ी तमीज़ रखो, you are just saying anything, have some manners. अब उसने बोला सॉरी, और इसने बताया कि करीबी दोस्त है, sorry close friend, close friend. अब लड़की ने बोला इसे लगा के देखो, ट्राई दिस वन, ठीक है। अब ट्राई का मतलब मतलब आजमा के देखो, इसको एक बार ट्राई करो, आजमा कर देखो, तो वो सेंस आता है। लेकिन ये चीज़ ऐसी है जो हमें खुद समझनी चाहिए। अब कोई अगर कुछ खाना बना रहा है और वो थोड़ा सा प्लेट में निकाल के मुझे देता है और बोलता है ट्राई इट वंस, कि ट्राई दिस वन, ठीक है, तो ट्राई दिस वन या ट्राई इट वंस, तो मतलब ट्राई दिस वन का मतलब होता है इसे चख के देखो, वहाँ पे वो सेंस बनेगा, ठीक है। तो ट्राई दिस वन कि इसे चख के देखो। लेकिन यहाँ पे चश्मे की दुकान पे, अब वो चश्मा बोल रही है, टी शर्ट की दुकान पर होती है और किसी टी शर्ट को देखकर बोलती कि ट्राई दिस वन, इसको पहन कर देखो, तो इसका सेंस अलग-अलग आएगा, ठीक है। ट्राई का बेसिकली मतलब होता है आजमाना। तो इसने बोला इसे लगा के देखो, try this one, try this one.
ये बोल रहा है मैं फ्रेमलेस नहीं पहनता, ये आसानी से टूट जाता है। मैं फ्रेमलेस नहीं पहनता, ये आसानी से टूट जाता है। I don't wear frameless, it breaks easily. अब चश्मा पहनने को भी यहाँ पे बस सीखने वाली चीज़ ये है, चश्मा पहनने को भी हम वेयर बोलते हैं। कपड़ा पहनना जो होता है वो भी वेयर में आता है, चश्मा पहनना जो होता है वो भी वेयर में आता है, वेयर सनग्लासेस, ठीक है, वेयर स्पेक्टिकल। तो चश्मा भी पहनना वेयर में आता है। मैं फ्रेमलेस नहीं पहनता, ये आसानी से टूट जाता है। I don't wear frameless, it breaks easily, ये आसानी से टूट जाता है, इट ब्रेक्स ईजिली। कम से कम एक बार लगा कर तो देखो। अब कम से कम का मतलब होता है एटलीस्ट, ठीक है। अब जैसे मैंने पहले एग्जांपल बोला कि प्लेट में किसी ने खाना मतलब कुछ डिश बनाई नहीं और मुझे लाकर बोला कम से कम एक बार चख के तो देखो, at least try it once, वहाँ भी यही बनेगा, खाना चखना, लेकिन वो सीन के हिसाब से समझ में आता है कि क्या करके देखना है, क्या आजमा कर देखना है, तो ट्राई। तो यहाँ पे चश्मे की बात चल रही है, कम से कम एक बार लगा कर तो देखो, at least try it once, at least try it once, कम से कम एक बार लगा कर तो देखो। अब तुम सामने से हैंडसम लग रहे हो, now you are looking handsome from the front, now you are looking handsome from the front, अब तुम सामने से हैंडसम लग रहे हो, now you are looking handsome from the front. मैं तुम्हें बता रही हूँ कि तुम्हें एक फालतू अंक मिलेगा, मैं तुम्हें बता रही हूँ कि तुम्हें एक फालतू एक्स्ट्रा अंक मिलेगा। I am telling you that you will get an get one extra mark, ठीक है, I am telling you that you will get one extra mark, one mark, sorry one mark extra, दोनों ही चीज़ वैसे सेम लेकर चलेगा। मैं तुम्हें बता रही हूँ कि तुम्हें एक फालतू अंक मिलेगा, I am telling you that you will get one mark extra interview में इस फ्रेम की वजह से, because of this frame in the interview. अब बिकॉज ऑफ का मतलब होता है इस चीज़ की वजह से, मतलब because of, because of you I could not go there, मैं तुम्हारी वजह से वहाँ नहीं जा सका, ठीक है। तो यहाँ पे क्या सेंस बना, यहाँ पे मैं तुम्हें बता रही हूँ कि तुम्हें एक फालतू अंक मिलेगा, I am telling you that you will get one mark extra, I am telling you that you will get one mark extra because of this frame in the interview. मैं तुम्हें बता रही हूँ कि तुम्हें एक फालतू अंक मिलेगा इंटरव्यू में इस फ्रेम की वजह से, I am telling you that you will get one mark extra because of this frame in the interview. तो ये था आज की वीडियो का, के बारे में। अगर आपको कोई डाउट है, कोई कन्फ्यूजन है तो कमेंट बॉक्स में जाइए, वहाँ पे लिखिए। वीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजिए, अगर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.